लेकिन उनकी अस्तियों का विशाजन मैंने आज सर्यू में, आयुद्धा में किया है। बाबुजी का जो सपना धूरा रह गया था कि मैं दर्साल करने के बाद जाओंगा। जीते जीतों नहीं है लेकर मैं उनकी अस्तियों को लेकर आया हूं बच्छे दिन की आएवन आज उनकी आत्मा को निश्ट रूप्ष है सांतिम लेगा आज वह बहुत खुश होगा करेंगे और जो महाराथी हैं जहां अक्षा जाय करते तो उस पिट पर जाएं आज जिस तरी कैसे पुड़ी आयों पहां ने आपने देवंगत प्यार आपको मजह राया है नहीं हमारे परवार को हमेशा प्यार मिला है और बावजी के जितने भी अधुरी सपने रह गए है उनको हम सब पूरा परिवार और सम कारिकरता लोग मिलके उसको पूरा करेंगे हैं देखी आज हम सब यहां पे हमारी पूच जी बाबु जी हम सब के साथ भले ही शारीरिक रूप से नहीं है लेकिन हम सब के दिलों में वे हमेशा जीवित रहेंगे बाबु जी ने अपना पूरा जीवन अगर मैं कहूँ कि राम लला के लिए समर्पित किया तो गलत नहीं होगा आज सर्यू मा में बाबु जी की जो अस्थिया हैं उनको विसर्जित किया गया एक तरह से बाबु जी की जो एक अंते में इच्छा थी उसको आज हम सब लोगों ने पूरे परिवार ने पूरा किया है उनकी इच्छा थी कि राम लला का एक भव्य मंदिर बने जो की उनके जीते जी राम लला ने उनकी इस प्रात्ना को सुईकार किया और राम लला जी ने अपने भक्त का जो उनका सपना था एक भव्य मंदिर के रूप में जिसका निर्माड कारिया प्रारंब हो चुका और बहुत जल्द एक भव्य मंदिर बनके तयार होगा बाबु जी आना चाहते थे दर्शन करने के लिए लेकिन आज आयोध्या में सर्यूमा में बाबु जी की अस्तियां यहां हमने विसरजित की हैं बाबुजी हमेशा के लिए अमर है और हम सब के साथ हमेशा रहेंगे और प्रभुशुरी राम के साथ इश्वर उनको अपने शुरी चरणों में जगह दे और हम सब के उपर अपना जिस थरह से उन्हों आशिरवाद बना के रखें, हमारा पूरा परिवार, बाबुजी ने जिस तरह से पूरे जीवन भर दबे, कुछड़े, पीड़ित और जितने भी शोषित समाज में अंतिम पाइदान पे खड़े व्यक्ति तक उसको उनके उत्थान के लिए कार करने का काम किया हमारा पूरा परिवार भी उनके उसी कदमों पे चलते हुए हर एक समाज के दबे, कुछड़े, पीड़े, जितने भी पिछड़े लोग हैं हर एक व्यक्ति के उत्थान के लिए कार करता रहेगा उनका शिर्वाद हम सब के उपर हमेशा बना रहा है बहुत बहुत हम समझोदा एयोद्या में, एयोद्या में स्वरगी स्री कल्यान सिंग जी की जो अस्थियां है वो सर्यू नदी में आज विसर्जित की गई है उनके जो पुत्र है उनकी जो परिवार के और जो लोग है वो यहाँ पर पहुचे उन्होंने अस्थियां जो है वो यहाँ पर वो भी उमड पड़ी है और पूरी तरह सब देखेंगे आपर जो कारिकरम चल रहा है उसमें जो लाखों लोग पहुचे हुए और दूर तक जो लोग है वो सद्धाजली तरह जाते हैं तो आप उनकी लोग पृता का अंदाजा लगा सकते हैं कि कल्यान सिंग जी का जो योग पूर आएगा और कल्यान सिंग को जो लोग है वो अपने दिलों में सद्धाब जिन्दा रखेंगे आप देखते रही ओन्यों जिन्दी धन्यवाज जहेंदी